पूजा के दौरान दीपक जलाते समय न करें ये गलतियां, वरना आ सकती है दरिद्रता। हिंदू धर्म में पूजा पाठ का बहुत अधिक महत्व है। कहा जाता है नियमित रूप से पूजा करने से देवी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त होता है। लेकिन भगवान की पूजा अर्चना को लेकर बहुत सारे नियम बताए गए हैं। इन्हीं में से एक होता है देवी देवताओं की आरती करना। हर धार्मिक अनुष्ठान पूर्ण होने पर संबंधित देवी देवता की आरती अवश्य की जाती है। माना जाता है कि यदि आरती न की जाए तो पूजा अधूरी रह जाती है। हिंदू धर्म में इष्ट देव को प्रसन्न करने के लिए पूजन के अंत में आरती गाकर उनकी स्तुति की जाती है। बता दें, आरती करने के लिए दीपक जलाया जाता है। माना जाता है कि इससे देवी देवता प्रसन्न होते हैं। यदि आप भी पूजा के दौरान दिया जलाकर आरती करते हैं तो कुछ बातों को ध्यान में रखना चाहिए, क्योंकि दीपक या दिया जलाते समय कुछ चीज़ों का ध्यान ना रखा जाए तो घर से सुख शांति जा सकती है। तो आइए जानते हैं दीपक जलाते समय किन बातों का ध्यान रखना जरूरी है। धर्मशास्त्रों के अनुसार पूजा के दौरान देवी देवताओं के समक्ष कभी भी खंडित दिया भूल कर भी ना जलाएं, क्योंकि धार्मिक कर्मों में खंडित दिया अशुभ माना जाता है। वहीं पूजा करते वक्त साफ और सही दीपक का ही प्रयोग करें। यदि मिट्टी का दीपक जला रहे हैं तो एक बार इस्तेमाल किया हुआ दिया दोबारा प्रयोग में ना लाएं। इसके अलावा यदि धातु का दीपक इस्तेमाल करते हैं तो पूजा से पहले अच्छे से साफ करके ही प्रयोग में लाएं। कहा जाता है कि पूजा के दौरान घी का दीपक प्रभु के समक्ष अपनी बाईं ओर और तेल के दीपक को दाएं हाथ की ओर रखना चाहिए। वहीं यदि घी का दीपक जला रहे हैं तो सफेद रुई और अगर तेल का दीपक जला रहे हैं तो लाल धागे की बत्ती का इस्तेमाल करें। वहीं मान्यताओं के अनुसार जब भी दीपक जलाएं तो पानी के बर्तन के पास घी का दीपक जलाकर जरूर रखें। इससे आपके घर में धन की वृद्धि होती है, साथ ही स्वास्थ्य संबंधित समस्याएं भी दूर होती हैं। वहीं कहा जाता है कि शाम के वक्त घर के मुख्य दरवाजे पर दीपक को जमीन पर ना रखकर चावल या दूसरी चीज के ऊपर रखनी चाहिए। साथ ही दीपक जलाने के तुरंत बाद बुझ ना जाए, इसीलिए इसे हवा से बचाकर जलाएं। वहीं धर्मशास्त्रों के अनुसार कभी भी एक दीपक से दूसरे दीपक को नहीं जलाना चाहिए। दीपक को हमेशा अलग-अलग करके ही जलाएं। साथ ही दीपक रखने की सही दिशा पूर्व मानी जाती है। मान्यता है कि पश्चिम दिशा में दीपक रखने से फिजूल खर्च बढ़ता है, जबकि पितरों के निमित्त दक्षिण दिशा में दीपक जलाया जाता है।